आज के इस वीडियो में दोस्तों हम आपको तीन ऐसा हिडन सेटिंग बताएंगे, वो भी आपके मोबाइल में ही है, जिससे कि अगर आप उस सेटिंग को बंद कर दें आपका मोबाइल का इंटरनेट डेटा यानी वन जी बी इंटरनेट डेटा भी आप 24 घंटे भी इस्तेमाल करोगे फिर भी आपका इंटरनेट डेटा हाई स्पीड चलेगा। गारंटी के साथ मैं कहता हूं दोस्तों, वन जी बी डेटा को आप 24 घंटे भी इस्तेमाल करोगे ना फिर भी आपका मोबाइल का इंटरनेट डेटा कभी ख़त्म नहीं होगा। आपको कोई एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, ये सेटिंग आपके अपने मोबाइल में ही करना है। सेटिंग में जा कर के ये दो तीन सेटिंग ऐसा है जिसको बंद कर देना है, जिससे कि आपके मोबाइल का इंटरनेट डेटा हाई स्पीड भी होगा और आपका इंटरनेट डेटा भी बहुत ज़्यादा बचेगा और आपके मोबाइल का बैटरी भी इंक्रीज हो जाएगा। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे कैसे आप अपने मोबाइल का इंटरनेट डेटा को सेव कर सकते हो और अपने बैटरी बैकअप को बढ़ा सकते हो। मैं कर लेता हूँ वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है अरमान और आप देख रहे हैं Love Tadka यूट्यूब। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो लाल वाला बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन दबा के ऑल पे क्लिक करें, इस वीडियो को लाइक कर दें और नीचे कॉमेंट बॉक्स में आपको कॉमेंट करना है देना सेव डाटा लिख करके आपको इतना कमेंट कर देना। जब आप कमेंट कर दोगे उसके बाद सिंपली आपको करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना है। लाइक कुछ इस तरह से आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। जैसे ही आप अपना प्ले स्टोर ओपन करोगे यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है और सबसे पहले सेटिंग में जाना है। जब सेटिंग में आप जाओगे तो यहाँ पे दोस्तों मात्र तीन सेटिंग जो कि आपको बंद करने हैं। ये सेटिंग को बंद करने ही के साथ आपके मोबाइल का इंटरनेट डेटा इंक्रीज़ हो जाएगा, यानी आपका इंटरनेट डेटा जल्दी खपत नहीं होगा और हाई स्पीड भी हो जाएगा इंटरनेट। बोले दोस्तों ये ऑटो अपडेट ऐप्स है जो कि ये फालतू का किसी कोई व्यक्ति ऐसा भी होता है, जैसे कि अभी आप देख सकते हो इस मोबाइल में है ओवर एनी नेटवर्क, इसको सबसे पहले क्लोज करना, यानी यहाँ पे आपको क्लिक करना है डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स। इस पे क्या होगा दोस्तों कि आपका इंटरनेट डेटा ऑन भी रहेगा ना तो ये आलतू फालतू जब मोबाइल में जो ऐप्स वगैरह है वो ऑटोमेटिक अपडेट लेने लगता है, जिससे कि आपका इंटरनेट डेटा भी खपत होता है और आपका मोबाइल का बैटरी भी लो हो जाता है। इसको क्या करना है, डोंट ऑटो अपडेट पे क्लिक करके डोंट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों दूसरा जो सेटिंग करना है ऑटो प्ले वीडियो, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ भी आपको क्या करना है, डोंट ऑटो प्ले वीडियो पे क्लिक कर देना है, डन पे क्लिक कर देना है। दो सेटिंग करने के बाद दोस्तों आप तीसरा जो सेटिंग है दोस्तों वो है ऐप डाउनलोड परफॉर्मेंस, इस पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आस्क मी एवरी टाइम में ये, इससे क्या होगा, यदि आप कोई भी एप्लीकेशन वगैरह को डाउनलोड करोगे ना तो हमेशा ये आपसे परमिशन मांगेगा, जिससे कि वो ऑटो अपडेट्स नहीं होगा और आपका डेटा भी बचेगा। तो यहाँ पे आस्क मी एवरी टाइम पे क्लिक करके डन कर देना। उसके बाद दोस्तों ये तीन सेटिंग करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों सिंपली आपको बैटरी परफॉर्मेंस में जाना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको दो चीज़ का यहाँ पर ख्याल रखना है। सबसे पहले कि बैटरी सेवर, यानी कि आप अपने मोबाइल में जो ऐप वगैरह इस्तेमाल करते हैं तो इस पर आपको क्लिक करना है और जैसे ही दोस्तों यहाँ पे आपको जो है पूरा डिटेल्स आ जाएगा कि कौन-कौन सा ऐप आपके मोबाइल का बैटरी को ज़्यादा खपत करता है। लाइक जैसे कि दोस्तों मेरे मोबाइल में जो एप्लीकेशन वगैरह है ये मेरे मोबाइल का बैटरी को ज़्यादा इस्तेमाल करता है। इसको क्या करना है, मुझे सिंपली जो एप्लीकेशन का मुझे इस्तेमाल नहीं करना उस एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ यहाँ पर रिस्ट्रिक्टेड बैकग्राउंड एक्टिविटी पे क्लिक कर देना है और ओके पे क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा, apps will be close to save power, यानी ये आपका मोबाइल का बैटरी, आपके मोबाइल में ये ऐप रहेगा लेकिन आपके मोबाइल का बैटरी का खपत नहीं करेगा। दोस्तों आप देख सकते हो मेरा छियालीस घंटा ये बैटरी अभी चलेगा, 69% है, फिर भी ये छियालीस घंटा ये मेरे मोबाइल का बैटरी चलेगा। तो काफ़ी कमाल का ट्रिक लगा। तो I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके Bell Icon को जरूर दबाना। मिलते हैं हम आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना, बाय, टेक केयर।